तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपसे YouTube के कुछ नए फीचर्स के बारे में बात करने वाला हूं जो रिसेंटली YouTube में आए हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो यहाँ पर जो सबसे पहला फीचर जो YouTube में आया है वो रिसेंटली ही आया है, ज़्यादा देर नहीं आया हुआ है। वो रिसेंटली आया है कि आप जो है अब जो YouTube वीडियोस होते हैं उनको लूप में प्ले कर सकते हैं। पहले ये जो फीचर था वो केवल डेस्कटॉप मोड में था, यानी कि जब आप computer सिस्टम पर यूट्यूब को यूज़ करते थे तभी आप अपने यूट्यूब को जो है लूप में प्ले कर सकते हैं, यानी यूट्यूब वीडियो को लूप में प्ले कर सकते हैं। मतलब कि जब आपका यूट्यूब वीडियो प्ले होगा तब बार बार वही वीडियो प्ले होता जाएगा। तो ये जो फीचर है अब आपको smartphone में दे दिया गया है। अब यहाँ पर जो दूसरा फीचर आपको smartphone में दिया गया है वो शेयरिंग क्लिप्स। अब देखिए बहुत सारे आप वीडियोज़ पर जाएंगे तो वहाँ पर आपको एक सीजर यानी कि कैंची का आइकन देखने को मिलेगा। अब उस कैंची से आप क्या कर सकते हैं कि 5 सेकेंड से लेकर लगभग 60 सेकेंड्स तक की वीडियो को शेयर कर सकते हैं। अब ये मत समझ लीजिए कि ये टिकटॉक है, ये ऐसा नहीं है। मान लीजिए कि कोई आप वीडियो देख रहे हैं, उसका कोई वीडियो का क्लिप आपको अच्छा लगा, कोई वीडियो का पार्ट अच्छा लगा, तो आप क्या कर सकते हैं, क्लिप बटन पर क्लिक करके उतने वीडियो क्लिप को अपने दोस्त के साथ शेयर कर सकते हैं। व्हाट्सएप पर, जो भी आप मैसेजिंग एप्लीकेशन चलाते हैं उस पर कोई मैसेज पर भेज सकते हैं, और जब वो लिंक पर क्लिक करेगा तो वो उतने क्लिप को देख पाएगा यूट्यूब पर, और वो चाहे तो वीडियो भी पूरा देख सकता है। तो ये एक अच्छा फीचर है, क्योंकि बहुत सारे लोग क्या चाहते हैं कि ये पर्टिकुलर क्लिप जो है कोई इंसान देखे। इससे बहुत सारे जो है यूजर्स का भी फ़ायदा होता है जो यूट्यूब वीडियोस बनाते हैं। होता क्या है कि जब भी आप मेन टॉपिक को समझाना चाहते हैं तो उस टॉपिक को आप डायरेक्टली क्लिप करके भेज सकते हैं, और जब वो मेन टॉपिक को देख लेगा तो उसको जो है वीडियो देखने का आगे मन करेगा, इसलिए वो पूरी वीडियो देख लेगा। तो ये क्लिपिंग फीचर जो है अच्छा फीचर लाया है यूट्यूब ने। अब यहाँ पर जो अगला फीचर जो लाया है यूट्यूब ने वो है न्यू पिक्चर क्वालिटी मोड। पहले आपको क्या मिलता था कि आपको पिक्चर क्वालिटी को एडजस्ट करने का ऑप्शन मिलता था कि आप जो है टू फोर्टी पी पर, फोर एटी पी पर, वन फोर्टी फोर पी पर देख सकते हैं, seven twenty P, ten eighty P पर देख सकते हैं। लेकिन अब आपको कुछ ज़्यादा फीचर्स मिलते हैं। जब भी आप अपनी पिक्चर क्वालिटी को एडजस्ट करने जाते हैं तो अब आपको फीचर मिलता है high picture quality, data saver, auto and advanced mode. तो यहाँ पर एडवांस्ड मोड में जो पहले के चीज़ें थी वो डाली गई हैं, और बाकी डेटा सेवर में आप क्या कर सकते हैं कि बहुत लो पिक्चर क्वालिटी पे चलेगा लेकिन आपका डेटा सेव होगा। हाई पिक्चर क्वालिटी पे अगर आप किसी वीडियो को प्ले करते हैं तो वो बहुत ही हाई रेजोल्यूशन प्ले होगा और आपको पिक्चर क्वालिटी बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। तो ये काम बिल्कुल यूट्यूब ने बहुत अच्छा किया है, क्योंकि बहुत सारे लोग हाई पिक्चर क्वालिटी में देखना चाहते हैं, बहुत सारे लोग डेटा सेविंग में देखना चाहते हैं। तो यहाँ पर ये एक नया फीचर आया है यूट्यूब में। अब यहाँ पर जो अगला फीचर यूट्यूब में आया है वो है आपका क्रिएट शॉर्ट वीडियोस। अब यहाँ पर मैं शॉर्ट वीडियोज़ की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं शॉर्ट वीडियोज़ यानी कि यूट्यूब शॉर्ट्स की बात नहीं कर रहा हूँ, हाँ उससे रिलेटेड है। अब मान लीजिए कोई भी गाने को आप सुनते हैं, अब देखिए कोई भी गाने को जब आप सुनते हैं तो यहाँ पर यूट्यूब ने फीचर लाया है कि अगर उस गाने में से किसी गाने पर, मतलब कि उस गाने के किसी पार्ट पर आपको वीडियो बनानी है, शॉर्ट वीडियो बनानी है, तो वहाँ पर अब आपको उसी वीडियो के नीचे क्रिएट का ऑप्शन मिलता है। जब भी आप क्रिएट पर क्लिक करते हैं तो वहाँ पर आपको 15 से 30 सेकंड तक की वीडियो बनाने का ऑप्शन मिल जाती है और उसी गाने पर मिल जाती है जिस गाने को अभी आप सुन रहे थे। तो ये भी एक अच्छा फीचर है जो लोग शॉर्ट वीडियोस बनाते हैं। बाय द वे बताइए कैसा लगा वीडियो, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो कल इस वीडियो को लाइक और मेरे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करें तो बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि बहुत सारे लोग आते हैं और सब्सक्राइब करके नहीं जाते हैं तो मुझे थोड़ा सा डिमोटिवेशन भी होता है कि मैं इतनी सारी वीडियोस बनाता हूं और जल्दी लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो आप मेरा मोटिवेशन बढ़ाने के लिए, अपने छोटे भाई की तरह मोटिवेशन बढ़ाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और उन्हें इन नए फीचर्स के बारे में ज़रूर बताइएगा। आप मुझे इस चैनल पर यह भी बता सकते हैं कि आपको इस चैनल पर किस टाइप की वीडियो चाहिए और मुझे इस चैनल पर किस किस टाइप की वीडियोज़ बनानी चाहिए। मैं मिलता हूं आपको अपने अगले वीडियो में। Thank you and bye bye.